जय हिन बजरंगी स्टडी पॉइंट में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम लोग UPCCC Forest Guard 2019 की वेकेंसी के बारे में बात करेंगे हलाकि 2024 चल लहा है लेकिन बात अभी भी 2019 की वेकेंसी की ही हो रही है इसमें हम लोग मेडिकल की नई अपडेट जानेंगे और मेडिकल का रिजल्ट कब तक आएगा और डीवी के लिए कब बुलाया जाएगा इसकी विचर्चा इसमें होगी तो वीडियो स्टार्ट करते हैं उससे पहले जितने लोग नए हो वो चैनल जरूर सब्स्राइब कर लें ताकि UP SSSC से रिलेटर या UP Police से रिलेटर या किसी भी latest भरती से रिलेटर कोई अपडेट हो तो आपको तुरंत मिल जाया करें तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को देकि UP SSSC Forest Guard आपको पता ही होगा ये vacancy है 2019 की इसका पेपर हुआ था अगस्त 2022 में फिर इसका फिजिकल हुआ है मार्च 23 में मार्च में हुआ इसका फिजिकल और फिर इसका मेडिकल हुआ है दिसंबर 2023 में तो यानि आयोग अगर कुछ चीज करा लेता है तो उसके बाद 5-6 महिने वो रुक जाता है जैसे अगस 2022 में पेपर हुआ तो रिजल्ट आने में उसने लगबग 7-8 महिने लगा दिया फिर फिजिकल से मेडिकल का रिजल्ट या मेडिकल कराने में उसने 8-9 महिने लगा दिये और अब जब मेडिकल भी हो चुका है तो DV के लिए भी कोई नोटिस दिखती नहीं रही है तो ऐसा आयोग क्यों कर रहा है सचिव जी इस भरती को लेट क्यों कर रहे है इस बारे में हम लोग आगे जानेंगे लेकिन फिलाल यह बता दें कि यह भरती 코cht में चली गहीए, क्योंकि 12 लोगों ने मिलकर एक रिट डाली है और रिट किसलिए डाली है, क्योंकि उन्लोगों को medical में फेल कर दिया इसलिए उन्होंने re-medical के लिए अपलाई किया, तो re-medical के लिए ही 12 लोगों ने कोट में एक रिट डाली है तो फिलाल यही status है कि यह भरती अभी quote में है बाकी कुल 16 लोगों को medical के लिए बुलाया गया था जिसमें 11 fresh candidate थे fresh का मतलब जो absent हो गया थे उनहीं का या उनहीं में से 16 लोगों को बुलाया गया था जिनमें 11 fresh candidate थे यानि सिर्फ absent वालों का ही medical हुआ है किसी का re-medical नहीं हुआ है यह बात यहां ध्यान देने योगे किसी का re-medical नहीं हुआ है तो इनमें जितने लोगों 16 लोगों का medical हुआ था उसका result लगबग उसी दिन 3-4 बजे तक आ गया था जैसे हमां लोगों का आया था 3-4 बजे उसी तरह इन लोगों का भी आ गया था लेकिन अभी कुछ और medical होने हैं जो की 19-20 फरवरी तक होने है यानि 2-4 करके ऐसे-से कुछ medical होने हैं जो की 19-20 तक चलेंगे तो इसके बाद ही सायद कुछ इसमें हो जाए बाकी कोट जो आदेश देगा कि सबका री-medical हो या ना हो यानि जो फेल हो चुके हैं उनका भी री-medical हो ये तो अब कोट के आदेश पर ही निर्भर करेगा तो यानि अब जब कोट का आदेश जब तक नहीं आ जाता तब तक इसमें कुछ हो नहीं सकता तो अगर एक महिना ये चला गया तो लगभग पूरा फरवरी इसी में निकल जाएगा उसके बाद आ जाएगा चुनाओं उसमें आचार संहिता लाग जाएगी तो उसमें ये लोग DV कराएंगे नहीं बस हो सकता है कि medical का result भले निकाल दें लेकिन medical का result आने में अभी देरी हो सकती है क्योंकि अब ये court में चला गया तो जब तक court से कोई आदेस नहीं आएगा तब तक इसको आगे नहीं बढ़ाया जाएगा बाकि जो कुछ लोगों का medical होना है वो 19-22 फरवरी में होगा तो जब तक सब का medical नहीं हो जाता तो जब तक सब का result हो जाएगा फिर एक साथ combined result आएगा तो आप यहां मान सकते हैं कि medical result आने में भी time लग सकता है और हो सकता है ये vacancy माई से जून तक final होने में लग जाए मुझे तो यहीं लग रहा है अगर इतने में हो जाए तब ही भला है क्योंकि आयोग इस भरती के तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहा है इसने PIT का result फिर से निकाल दिया है हाला कि जिसका कोई इंतजार नहीं कर रहा था लेकिन PIT 2003 इसका result आ गया जैसा आपकी सभी को पता होगा लेकिन जो main paper है या main exam है उनकी vacancy clear नहीं हो रही है पोस्ट है कम से कम उनको तो नौकरी मिली जाए क्योंकि 19 से 24 चल लहा इतने में तो एक election का पूरा एक term complete हो जाता है लेकिन यहाँ पर एक vacancy नहीं complete हो पाए रही है तो आयोग से और सचिव जी से ये धर्खवास है हम सभी अभ्यरतियों की कि किरपया करके इस result को जल्दी से जल्दी निकालने की किरपा करें ताकि इन 655 का भला हो सके तो अपडेट यही है कि भरती कोट में चली गई है जब तक कोट कुछ निर्णे नहीं देता है तब तक आयोग भी कुछ नहीं करेगा वैसे भी आयोग करता ही क्या है लेकिन अब तो आयोग को एक बहाना और मिल गया कि जब तक कोट से राहत या कोई सुचना नहीं मिल जाती तब तक आयोग इसको नहीं बढ़ाएगा और बाकी जब तक 19-20 फरवरी में कुछ लोगों के मेडिकल होने हैं ये 19-20 फरवरी तक कंप्लीट हो जाएंगे तो उसके बाद हो सकता है इनका कंबाइंट रिजल्ट मेडिकल का निकाल दे बाकी डीवी कब होती है इसका भी कोई अंदाजा नहीं क्योंकि आयोग सचिव जी भी कुछ बता नहीं रहे लेकिन सचिव जी से हमारी यही दरखास है आयोग से कि किरपया करके इस वेसिंसी को जल्दी कंप्लीट करें और कम से कम इन 655 को तो नौकरी मिले ही और एक अपील उन अभेरतियों से भी है जो कहीं न कहीं सेलेक्ट हो चुके हैं अब वो किरपया इसमें अपनी डीवी ना कराएं यानि उन भाईयों बहनों से अनुरोध है कि जिनका कहीं भी सेलेक्शन हो चुका किसी अन्य एक्जाम में या किसी अन्य भरती में तो वो अब इसमें डीवी ना कराएं ताकि जिनके कटाउफ से थोड़ा वहत ऊपर मार्क्स हैं उनका नंबर हो जाए और आपके आशिरवात से ही उनको नोकरी मिल जाए तो हम सबकी तरफ से आयोग से ये अपील है कि इस भरती को जल्दी कराएं और उन अभ्यरतियों से ये अपील है कि जिनका सेलेक्शन हो गया है अब वो DV ना कराएं बाकि जो भी Forest Guard के candidate हैं वो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि ज्यादा लोगों को पता चले और जो लोग selected हैं वो उसमें DV ना कराएं और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लें चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल सब्स्राइब कर लें ताकि UP SSSC Forest Guard या पेट या लेकपाल से रिलेटेड कोई भी जानकारी हो उसकी अपडेट आप तक तुरंथ पहुँच जाए बाकि जो जिन लोगों ने टेलीग्राम ना जॉइन किया हो वो लोग टेलीग्राम जॉइन कर सकते हैं description box में उसका link दे दिया गया है बजरंगी study point से टेलीग्राम भी हमारा है उसको जॉइन कर लें तक कि जो भी latest update आती है उसके भी डाल दी जाती है और एक बार फिर से आयोग से यही अपील है कि हम सभी अभरतियों की इस दुख या दर्द को समझें और अब इस भरती को ज्यादा लेट ना होने दें बाकी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद मिलते हैं नेक्स्ट ऐसी अपडेट में अगर कोई भी फारेजगार से रिलेटेड अपडेट आती है तो तुरंत वीडियो के दारा हम लोग मिलेंगे तब तक के लिए जैहिन